मेरे प्यारे बच्चों, RNM PHYSICS में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग Electromagnetic Theory का लास्ट लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें numericals हैं और बहुत छोटे-छोटे numericals हैं और साथ में एक प्रूफ भी मिल गया है, तो उसको भी मैं करा दे रहा हूँ। तो जैसे कि पहला न्यूमेरिकल आपका लिखा हुआ है, पहले इसको पढ़ते हैं हम लोग। क्या है, find the skin depth delta at a frequency of three into ten power six hertz in aluminium. Aluminium एक कंडक्टर है जिसमें हमको स्किन डेप्थ निकालना है और फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है, वेयर सिग्मा, सिग्मा क्या होता है, कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी क्या है, thirty eight into ten power six siemen per metre. Mu R relative permeability, ये क्या दिया हुआ है, वन। तो स्किन डेप्थ निकालना है और स्किन डेप्थ होता क्या है ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किसी कंडक्टिंग मीडियम में इंटर करती है, ट्रेवल करती है, तो ट्रेवल करते करते जब इलेक्ट्रिक फील्ड अपने मैक्सिमम वैल्यू का वन अपान ई टाइम्स रह जाता है, एक्सपोनेंशियल का इन्वर्स रह जाता है, वही डिस्टेंस, जितना डिस्टेंस चलने के बाद इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो, वन अपान ई टाइम रह जाए, किसका, मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड का, तो वही डिस्टेंस क्या कहलाता है, स्किन डेप्थ। यानी अगर distance x skin depth delta के बराबर है तो ई जो होता है इलेक्ट्रिक फील्ड वो क्या हो जाएगा, one upon E times of E naught. Maximum electric field E naught का वन अपान ई टाइम क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ई। ये स्किन डेप्थ था। और इसके लिए, इसके लिए हम लोगों ने फार्मूला भी डिजाइन किया था जब ये टॉपिक पढ़ रहे थे, skin depth, and that was root two omega mu sigma. Omega angular frequency है, म्यू परमिएबिलिटी है और सिग्मा कंडक्टिविटी है। तो यहाँ फ्रीक्वेंसी एफ दिया हुआ है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी के टर्म में क्या हो जाता है, ओमेगा क्या होता है, two pi F mu sigma, two और टू कैंसिल हो जाएगा, तो one upon root pi F mu sigma. इस फार्मूले का यूज हम लोग करें तो हमको क्या मिल जाएगा, स्किन डेप्थ। और एटेन्यूएशन कांस्टेंट भी पूछ रहा है, फाइंड एटेन्यूएशन कांस्टेंट आल्सो। तो जो एटेन्यूएशन कांस्टेंट होता है वो क्या होता है, इसी का रेसिप्रोकल होता है, किसका, स्किन डेप्थ का रेसिप्रोकल होता है। तो अगर स्किन डेप्थ मिल जाता है तो हमारा एटेन्यूएशन कांस्टेंट अपने आप मिल जाएगा। आइए तो शुरू करते हैं।
और कैसे शुरू करते हैं कि न्यूमेरिकल में सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, सबसे पहले हम लिखते हैं जो हमारे न्यूमेरिकल में गिवन है, जो भी चीज़ें दी हुई हैं पहले हम उसको नोट डाउन करते हैं। तो क्या दिया गया है, गिवन हमको दिया गया है frequency F, F is three into ten power six hertz. और क्या दिया गया है, it is frequency, it is frequency F. और क्या दिया गया है, और दिया गया है कंडक्टिविटी सिग्मा। कंडक्टिविटी सिग्मा जो दिया गया है वो thirty eight into ten power six siemens per metre. Therefore skin depth, skin depth भी बोल सकते हो या डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन भी बोल सकते हो। डेल्टा डायरेक्ट हम लोग ये फार्मूला लिख सकते हैं one upon pi F mu sigma. अच्छा, म्यू क्या है, परमिएबिलिटी ऑफ मीडियम। एक चीज़ आपने और पढ़ा है, क्या पढ़ा है, since relative permeability mu R है ना, गिवन में भी तो है कि mu R equal to one है, तो क्योंकि म्यू आर क्या होता है, म्यू अपान म्यू नॉट, तो यहाँ से म्यू क्या हो गया, म्यू नॉट जाके मल्टीप्लाई होगा यहाँ, it will be mu R mu naught. और म्यू आर तो आपका दिया है, क्या दिया है, म्यू आर आपका दिया हुआ है वन, और म्यू नॉट होता है क्या, four pi ten power minus seven, है ना। म्यू आर क्या है, म्यू नॉट क्या है, four pi ten power minus seven. तो बेसिकली ये म्यू नॉट की वैल्यू ही हो जाएगी म्यू की four pi ten power minus seven, unit weber per ampere metre, है ना, it is weber per ampere metre, शायद यही है क्योंकि बी इक्वल टू होता है mu naught upon two pi I by R, ये है weber per metre square. Unit सीधे हम फार्मूले निकालते हैं, ये क्या है वेबर पर मीटर स्क्वायर, ये है एम्पियर अपान मीटर, मीटर कट गया, एम्पियर नीचे आएगा, तो वेबर पर एम्पियर मीटर ही हो जाएगा इसका यूनिट। अब ये सारी वैल्यूज़ को हम क्या करेंगे, इन सारी वैल्यूज़ को हम रख देंगे इक्वेशन वन में, putting all these values in one, putting values in one, तो क्या हो जाएगा आपका, Delta will be root one upon pi की जगह पे क्या होगा थ्री पॉइंट वन फोर, एफ की जगह पे ये दिया है three into ten power six, mu की जगह पे जो कि ये आ जाएगा, और यहाँ फोर पाई है तो मैं पाई की जगह पे थ्री पॉइंट वन फोर रख रहा हूँ into ten to power minus seven, mu भी हो गया, और सिग्मा, सिग्मा ये दिया हुआ है thirty eight into ten to power six into thirty eight into ten power six, ये हो गया। तो सॉल्व करने पे जो डेल्टा आता है वो लगभग आता है forty seven point one six, forty seven point one six ten to power minus six metre, यानी forty seven point one six आप कह सकते हो माइक्रोमीटर, है ना। और अब अगली बात क्या है, अगली बात है attenuation constant. Therefore attenuation constant जो कि अल्फा है, it is reciprocal of skin depth. Attenuation constant क्या होता है, ये होता है स्किन डेप्थ डेल्टा का रेसिप्रोकल। और ये आप सॉल्व करोगे तो वैल्यू आप पुट कर दीजिए डेल्टा की, it will be one upon forty seven point one six ten power minus six, ये पावर ऊपर जाएगा तो माइनस के बजाय प्लस हो जाएगा, और सॉल्व करने के बाद ये वैल्यू करने के बाद ये आता है twenty one point two zero four ten to power three, twenty one point two zero four ten power three neper per metre. Alpha की यूनिट क्या होते हैं, neper per metre. Attenuation constant है ये, ये बताता है कि किस रेशियो में वेव में डिके हो रहा है। तो ये आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन था। फिर हम और क्वेश्चंस पे चलते हैं आगे। इसको पहले आप नोट कर लें या इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ओके, बहुत आसान सा क्वेश्चन है ये। तो अगला छोटा सा क्वेश्चन क्या है कि the relative permittivity of distilled water is eighty one. Relative permittivity दिया है, इसको रिलेटिव परमिटिविटी भी बोलते हैं और क्या बोलते हैं, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। क्या क्या बोलते हैं, रिलेटिव परमिटिविटी या डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। और ये क्या है, एट्टी वन है। फिर क्या करा, calculate refractive index and velocity of light in it. तो इस डिस्टिल्ड वाटर में क्या निकालना है, इसका इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है और इसमें लाइट की वेलोसिटी कितनी होगी। जैसे एक तो लाइट की वेलोसिटी होती है वैक्यूम में जो आप पढ़ते हो C three into ten power eight, लेकिन वेलोसिटी ऑफ लाइट कहाँ निकालना है, इस डिस्टिल्ड वाटर में। जब मीडियम चेंज होता है तो लाइट की वेलोसिटी भी चेंज होती है। तो एक चीज़ तो आपने पढ़ा है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, जिसको हम सी से भी दिखाते हैं, एन से भी दिखाते हैं, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, अपवर्तनांक जिसे हिंदी में बोलते हैं, वो एन होता है, क्या होता है, सी अपान बी। ठीक है, सी अपान बी मतलब हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं, न्यू लाइन से लिख दें। सी क्या है, velocity of light in air और वैक्यूम, और वी क्या है, velocity of light in a medium, जो कि यहाँ पर क्या है, डिस्टिल्ड वाटर है। ओके, तो एन क्या हो गया, सी अपान बी। तो वी क्या होगा, सी अपान एन, लेकिन पहले तो एन निकालना है। तो एक चीज़ आपने पढ़ा था जब मैंने पढ़ाया था electromagnetic wave equation in free space, तो बताया था जो वेलोसिटी ऑफ लाइट सी है वो क्या होता है, सी is prove कराया था one upon mu naught epsilon naught का रूट, या पूरे को ही one upon root mu naught epsilon naught ले लेते हैं। ये velocity of light in free space, जहाँ म्यू नॉट क्या है, permeability of free space, epsilon naught क्या है, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। तो फ्री स्पेस की वेलोसिटी में हम क्या करते हैं, रूट लगाते हैं one upon permeability of free space और परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस लिखते हैं। ऐसे जब मीडियम की वेलोसिटी निकालनी होगी वी, तब क्या लिखेंगे, तो मीडियम की परमिएबिलिटी और मीडियम की परमिटिविटी। ठीक, अच्छा दिया क्या गया है ये तो हमने लिखा ही नहीं, तो गिवन जो है वो एप्सिलॉन आर है। एप्सिलॉन आर क्या होता है, एप्सिलॉन अपान एप्सिलॉन not, ये गिवन है। ठीक है, तो जो कि क्या है, 81 है, ये तो गिवन है, कहाँ गया, हाँ 81 रिलेटिव परमिटिविटी। तो रिलेटिव परमिटिविटी या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इसको कैसे भी दिखाते हैं, जो क्या होता है, permittivity of medium upon permittivity of free space, जो कि 81 है। तो यहाँ से एप्सिलॉन क्या होगा, 81 एप्सिलॉन not नहीं हो जाएगा, it will be 81 epsilon naught. अब हमको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है तो हम इसी फार्मूले पे जाएंगे। किस फार्मूले पे, C equal to one upon mu naught epsilon naught और V equal to one upon mu epsilon. तो since C equal to one upon root mu naught epsilon naught and V equal to क्या है, root one upon mu epsilon. अभी जो वहाँ लिखा था ये है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, ये परमिटिविटी ऑफ मीडियम, ये permeability of free space, permit permeability of medium. एक चीज़ यहाँ और यूज करना है, अभी यूज कर लेंगे, पहले इसको वैल्यू पुट कर लें। देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स क्या होगा, equation one n equal to C के जगह पे क्या हुआ, root one upon mu naught epsilon naught, और अपान भी है तो उल्टा हो जाएगा, root mu epsilon by one. तो सब रूट में है, तो एन क्या हुआ, root mu epsilon upon mu naught epsilon naught. तो एक दूसरी बात यह है कि जो डिस्टिल्ड वाटर है, फॉर डिस्टिल्ड वाटर जो म्यू है वही म्यू नॉट है, है ना। Permeability of free space, sorry हाँ, permeability of free space equal to permeability of medium. तो for for distilled water, for distilled water mu R equal to one, this implies mu upon mu naught भी क्या है, ये वन होगा, क्योंकि म्यू आर क्या होता है, म्यू अपान म्यू नॉट। तो ये क्या इम्प्लाई करता है कि जो म्यू है वो म्यू नॉट के बराबर है। तो म्यू होगा म्यू नॉट के इक्वल और एप्सिलॉन है टी वन एप्सिलॉन not. तो यहाँ से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हो। तो putting values into mu की वैल्यू क्या पुट करोगे, म्यू नॉट, और एप्सिलॉन की वैल्यू क्या पुट करोगे, एट्टी वन एप्सिलॉन not. तो putting values in one, in one नहीं इन टू, क्योंकि हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किस में है, टू में है। पुटिंग वैल्यूज इन टू, इंटू क्या हो जाएगा, N equal to root mu की जगह पे mu naught eighty one epsilon naught upon mu naught epsilon naught, इससे कैंसिल इससे कैंसिल, रूट एट्टी वन, तो एन हो गया नाइन, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नाइन आ गया। तो अब कह रहा velocity of light in distilled water, तो यहीं से निकालेंगे। वी क्या है, ये velocity of light in distilled water ही है। तो from one v equal to क्या है, from one v equal to C upon N. तो सी की वैल्यू क्या है, three into ten power eight, और एन क्या है नाइन, वन जा थ्री जा, एट टेन पावर सेवन करेंगे तो टेन हो जाएगा। तो सॉल्व करने पे three point three three ten power seven metre per second, three point three three ten power seven metre per second, ठीक है। This is velocity of light in distilled water in medium. Okay, तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन आया हुआ है ए के टी यू में बहुत पहले, तो मैंने सोचा मैं करा दूं। अब अगला क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो दो लाइन का क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर एच। तो मैग्नीट्यूड है फिर वेक्टर नहीं लगाएंगे, यानी एच दिया हुआ है। Plane wave is one ampere per metre, it is one ampere per metre. Find magnitude of E in free space. Free space में ई पूछ रहा है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ई मतलब ई पूछ रहा है। तो फ्री स्पेस में ही हमने एक टॉपिक पढ़ा था जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्वेश्चंस पढ़ रहे थे। कौन सा टॉपिक? करेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस या वेव इम्पीडेंस, जो क्या था, ई बाई एच, और वहाँ पर उसकी वैल्यू भी निकली हुई है, जिस पर अभी हमने न्यूमेरिकल भी सॉल्व किए हैं पॉइंटिंग वेक्टर में। ई बाई एच जो कि जेड नॉट होता है, करेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस जेड नॉट होता है, जो कि ई बाई एच है, और ये three seventy six point six होता है। तो अगर E by H three seventy six point six है, देयरफॉर ई क्या होगा, एच इंटू three seventy six point six, और एच की वैल्यू तो दिया हुआ है one ampere per metre, therefore E हो गया one into three seventy six point six या three seventy six point six volt volt per metre. ये है electric field three seventy six point six volt per metre. बस दो लाइन का क्वेश्चन है। तो ये सारे न्यूमेरिकल्स आपके ख़त्म हुए Electromagnetic Theory पे। अब एक प्रूफ भी सामने दिखाई पड़ रहा है तो उसको भी कर लिया जाए। ओके, तो हमारा जो प्रूफ वाला क्वेश्चन हो क्या है कि so that plane electromagnetic wave equation can be represented in the form of this del square plus k square vector E equal to zero where vector k is propagation wave vector. तो प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इक्वेशन को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इसको इस फॉर्म में लिख तो तब पाएंगे जब हमको प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इक्वेशन पता होगी, ठीक है। वैसे आपके बुक में तो अलग ढंग से थोड़ा एक्सपेंड किया गया है, तो मैंने थोड़ा इसको अलग कर दिया है छोटे से स्टेप्स में, लेकिन कैसे किया है देखते हैं। तो प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इक्वेशन को हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन कब कर सकते हैं? जब हमको प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इक्वेशन पता हो। कहाँ पर? फ्री स्पेस में। तो पहले उसको सम्मानपूर्वक लिखा जाए। तो plane electromagnetic wave equation, since plane electromagnetic wave equation in free space is, क्या है plane electromagnetic wave equation? It is del square, हम लोग इसको किए भी हैं, डिराइव भी कर लिए हैं पहले, del square E minus mu naught epsilon naught del two E by del t square equal to zero. एक बार इसको मिला लीजिए, सही है कि नहीं। वैसे सही ही है, बट फिर भी जांच परख बहुत ज़रूरी है। So it is del square E minus mu naught epsilon naught del two E by del t square. और इसको, इसका सोल्यूशन भी हम लोगों ने निकाला था, और सोल्यूशन क्या था? प्लेन वेव, जो कि कॉम्प्लेक्स फॉर्म में था, ठीक है। इसका सोल्यूशन क्या था कि solution of differential equation one is plane wave, जो कि क्या था, E equal to E naught, vector equal to vector E naught E की power I k dot R minus omega t. One D में k x minus omega t होगा, लेकिन चूंकि यहाँ थ्री डी वेक्टर हमने यूज़ किया था स्पेस का, तो ये वन डी में, थ्री डी में क्या हो जाएगा, के डॉट आर। आर क्या होगा, I x plus j y, vector R क्या हो जाएगा, it will I cap x j cap y k cap z. तो ये थ्री डी वेक्टर है, तो ये थ्री डी में है तो ये भी थ्री डी में है। तो करते क्या है हम लोग मैथ में, प्रूफ में, कि आंसर देख के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। हम्म?
आंसर हमारा क्या है? आंसर हमारा है ये, इसी फॉर्म में प्रूव करना है। तो किसको? इसको, क्योंकि प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इक्वेशन तो फिलहाल यही है। तो क्या किया जाए? अगर हम ये देखें जिसमें सॉल्व करना है तो इसमें टाइम नहीं दिखाई पड़ रहा है, और जहाँ से लाना वहाँ पे टाइम है, यानी इस टाइम वाले पार्ट को हटाना पड़ेगा। ठीक है, अब इसके सलूशन में जाएं तो यहाँ स्पेस भी है और टाइम भी है। अच्छा, स्पेस तो यहाँ है, डेल स्पेस ही तो है, del by del x, del by del y, del by del z, लेकिन यहाँ टाइम नहीं है। तो यहाँ स्पेस है, टाइम दोनों है, तो टाइम को हटाना है। टाइम को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको? इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। किसके रिस्पेक्ट में? टी के रिस्पेक्ट में। कितनी बार? दो बार, क्योंकि ये क्या है, del two E by del t square. और कैसे? पार्शियली। पार्शियली क्यों? क्योंकि यहाँ एक से ज़्यादा वेरिएबल है, आर भी है और टी भी है। तो जब भी एक से ज़्यादा वेरिएबल होते हैं हमारा डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? पार्शियल। जब भी एक से ज़्यादा बेटे हुए, एक से ज़्यादा संतान है, तो क्या होता है? बंटवारा। तो यहाँ एक से ज़्यादा वेरिएबल हैं तो कौन सा डिफ्रेंसिएशन होगा? Partial. So differentiating one partially, differentiating one twice, दो बार करेंगे पार्शियली। कैसे? With respect to T. तो जब एक बार करेंगे पार्शियली इसको, वन नहीं, सॉरी वन नहीं, टू, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, यहीं से del two E by del t square निकालेंगे, फिर यहाँ पुट कर देंगे, फिर इस फॉर्म में आ जाएगा हमारा। तो चलो डिफ्रेंशिएट करो। तो आपको पता है कि एक्सपोनेंशियल का डिफ्रेंशिएशन चेंज नहीं होता है, बस कांस्टेंट बाहर आ जाता है कि अगर d by d x of e की पावर ए एक्स लाना है तो ए बाहर आ जाएगा, ई की पावर एक्स ही रहेगा। तो एक्सपोनेंशियल का डिफ्रेंशिएशन एक्सपोनेंशियल ही रहेगा, बस कांस्टेंट बाहर आ जाता है। तो यहाँ टी के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इसका कांस्टेंट ओमेगा बाहर आएगा, लेकिन ओमेगा ही नहीं है, ये भी मल्टीप्लाई है। और कैसे? माइनस के साथ, तो माइनस आई ओमेगा बाहर आएगा। एक बार दोबारा करेंगे फिर माइनस आई ओमेगा बाहर आएगा। तो पहली बार जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आई ओमेगा माइनस के साथ माइनस आई ओमेगा बाहर आए, बाकी ये ऐसे ही रहेगा। It will be E naught E की power I K dot R minus omega T. अच्छा, अब दोबारा करना है, दो बार करना है तो क्या करेंगे? Del two E by del t square, एक माइनस आई ओमेगा पहले का था, दोबारा जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो फिर से बाहर आएगा और फिर ये ऐसे ही रहेगा क्योंकि एक्सपोनेंशियल का डिफ्रेंशिएशन वही रह जाता है, I K dot R minus omega T. इसको फिर से हम क्या लिख सकते हैं? ये इतना क्या है? ई, तो इस इतने को फिर से ई लिख सकते हैं। चलो तो लिख सकते हैं तो लिखें फिर, हम्म, जो कर सकते हैं उसको करें। और ये क्या होगा? Minus minus plus I square omega square, तो it will be Del two E by del t square I square omega square into E. E कैसे? From two, from two I square is iota है, आई स्क्वायर क्या होता है? माइनस वन। तो ये हो गया del two E by del t square, this is minus omega square E. So this will be your equation 3। तो del two E by del t square आपका निकल गया। इसको सम्मानपूर्वक इक्वेशन 1 में पुट भी कर दो, हम्म, चाहे बाद में वैल्यू निकालने के बाद पुट करो, चाहे अभी पुट कर दो। चलो अभी पुट कर देते हैं using 3 in 1, using 3 in 1। आपका 1 क्या हो गया अब, हम्म, 1 हो गया, it will be del square E minus minus plus हुआ, mu naught epsilon naught omega square E this equal to 0। तो प्लस लाना है, प्लस मिल गया, लेकिन अब यहाँ पे चलते हैं। तो अभी इसके पहले वाले ही क्वेश्चन में हमने लिखा था, क्या लिखा था, सिंस सी हमारा जो है वो क्या है, 1 upon root mu naught epsilon naught, ये होता है। एंड सी मतलब क्या, वेलोसिटी ऑफ लाइट, लाइट मतलब एक वेव, और एक वेव की वेलोसिटी क्या कहलाती है, फेज वेलोसिटी। फेज वेलोसिटी का क्या फार्मूला है, ये होता है ओमेगा अपान के। ये आपने पढ़ा कि जब कोई सिंगल वेव किसी मीडियम में जाती है तो उसकी वेलोसिटी क्या कहलाती है, फेज वेलोसिटी। तो C equal to omega upon K. तो दोनों ही सेम है, ये भी सी है, ये भी सी है। इसको हम वीपी भी लिखते थे ना, लेकिन यहाँ चूँकि हमारी वेव लाइट है, electromagnetic wave in free space क्या है, ये लाइट है, लाइट वेलोसिटी से चलती है, तो हमारी फेज वेलोसिटी लाइट की वेलोसिटी के बराबर होगी। तो C equal to omega upon K. तो दोनों ही सी है, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं कि ओमेगा अपान के क्या है, it is 1 upon root mu naught epsilon naught. Therefore omega क्या हो जाएगा, it will be K upon root mu naught epsilon naught. Therefore omega square क्या होगा, हम्म, यहाँ से के स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ से रूट हट जाएगा। बस इस वैल्यू को उठाओ ओमेगा स्क्वायर के और सम्मानपूर्वक यहाँ पुट कर दो, हम्म, यूजिंग 5 इन 4।
Using five in four आपका क्या हुआ, del square E plus mu naught epsilon naught था, ओमेगा स्क्वायर की जगह पे क्या होगा, K square upon mu naught epsilon naught, vector E equal to zero, ये दोनों कैंसिल, वेक्टर ई कॉमन आ गया, तो del square plus K square vector E equal to zero, यही तो लाना था, यही लाना था, यही आ गया, बधाई हो, प्रूव हो गया आपका जो भी प्रूविंग था। तो इस तरह से आज Electromagnetic Theory का ये चैप्टर ठीक पूरा हुआ और अब हम लोग नए चैप्टर के साथ शुरू करेंगे। इसको आप नोट कर लीजिए। Okay, all the best and thank you.